कॉरोना वाइरस के चलते पंजाब सरकार ने स्कूल खोलने के लिए कहा था वहीं इसके बाद जिलादिश पठान कोट ने 19 अक्टूबर से स्कूल खोलने के अदेश जारी किये थे लेकिन 9 मीं से 12 मीं तक की कक्षा के बच्चों के लिए स्कूल आने से पहले अभिभागों से स्मय सवक्रिती पत्र पर अक्स्ताक्षर जरूरी किया जाने के कारण पहले दिन स्कूलों में बच्चों की संख्या नामातर दिखी और वहीं स्कूल परवेश के दुरान हैंड सानिटाइजर, थर्मल स्कैनिंग के अलावा मास्क पहना वे सोशल डिस्टैंसिंग रखना जरूरी किया गया था लेकिन इसके बावजूत करीब साथ महीने बाद खुले स्कूलों में आज पहले दिन बच्चों की संक्या काफी कम दिखी पठानकोट के कहीं स्कूल ऐसे भी थे जहां एक प्रतिशत बच्चे ही पढ़ने के लिए आए आज 19 अक्टूबर को सरकार की हिदायत के नुसार सरकारी सीने स्केटरी स्कूल हमीनी में फिर से चहल पहल है बच्चे गिंती तो ज़्यादा नहीं है बट फिर भी अराउंड 15-20 परसंट बच्चे स्कूल में प्रेजन्ट है पेरेंट्स की प्रॉपर इनके साथ बच्चे स्कूल में आए हुए है उनकी साफधानी का पुरा ध्यान रखा गया है यहाँ पे सैनिटाइजेशन मेशीन प्रेजन्ट हैं सैनिटाइज सारा स्कूल करवाया गया है और बच्चों की तरफ हर तरफ ध्यान रखा गया है बच्चों को इंस्ट्रक्ट किया गया है कि वाटर वाटल अपने साथ लेकिया हैं सैनिटाइजर्स अपने साथ लेकिया ह और उनको six feet की दूरी बना के बिठाया गया है classes में और इसके साथ-साथ online classes भी teachers उसी तरह ही conduct कर रहे है।